प्रणाम, कविता की रामबसोई में आपका स्वागत है अमोमन ऐसा होता है कि सर्दियों में हमारी धही अच्छे से नहीं जमती और कई बार तो ऐसा होता है कि जमती ही नहीं है पूरी रात रखे रहने के बावजोर भी मेरी कुछ फ्रेंड्स नहीं जिन्होंने मुझे कई बार ये पूछा कि यार हमारी धही या तो कई बार कम जमती है या जमती ही नहीं है तो आई हम इस वीडियो में ये देखते हैं कि सर्दियों में एक अच्छी धही कैसे जमाएंगे तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले हमने एक छोटे से बाउल में दूद ले लिया है और इसको हम गरम करेंगे आप जिस भी पतीले में धही जमाना चाहते हों स्टील के आप उस पतीले में ही दूद गरम कर लीजे तो अग CT लिए थोड़ा सा तेज गरम रखेंगे जब हमें सर्दियों में धही जमाना हाहता है बीच बीच में चेक करते रहेंगे हमारा दूद गरम हो गया है चितना हमें दहीगा होगा यह थोड़ा सा लगना चाहिए आपकी फिंगर पे तो इतना गरम होना चाहिए गुन-गुने से थोड़ा सा तेज अब हमसे गैस से उतार लेंगे और यह हमारा जामन था तो अब हम सारे जामन को इसमें डाल देंगे अच्छी तरीके से और चम्मत से इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद हम इसको ढग देंगे तो यह थोड़ा सा गरम है फिर शॉल को इस तरीके से बिछा के बीचो बीच हम पतीला रखेंगे और अच्छी तरीके से शॉल को रैप कर देंगे इस तरीके से अब यह हमारा रैप हो गया अब हम इसे अच्छी तरह कहीं भी कोने में रखे रहेंगे तो हमारी धही बहुत बढ़िया जमेगी तो हम सवेरे चेक करते हैं फिर इसको तो चलिए हम सवेरे साता से 8 गंटे हुए है तो हम देख लेते हैं हमारी धही बनी है नहीं इसको इस तरीके से खूलेंगे और यह देखिए कितनी अच्छी है थिक धही जमी है थिकनेस देखिए धही की यह देखिए थिकनेस बहुत अच्छी धही जमी है आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई इसे maximum like and share कीजिए और आपके feedback और comments का मुझे इंतिजार रहेगा हमारा चैनल जरू subscribe कर लें और bell icon पे जरू प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी new notifications ऐसे ही मिलते रहे तो मिलते हैं एक अगरी नई वीडियो के साथ जब तक के लिए प्रणाम